हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups and mental conflict. और देखिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहीं इमोशंस की बात करता है, फीलिंग्स की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। हालांकि देखिए king of cups mature emotions की बात करता है, लेकिन मैंने हमेशा कहा है कि प्रोफेशनल फ्रंट में जब चीज़ों को लेकर हम इमोशनल हो जाते हैं, सेंटिमेंटल हो जाते हैं, तो कहीं एक प्रोफेशनल एटीट्यूड हम खोते हैं, जिसकी वजह से इश्यूज़ और मसले रहते हैं। और देखिए अगर ऐसा आप भी पाएँ इस वीक तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और हो सकता है देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी मेंटल कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड बहुत ही मन ही मन किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा, एक उलझन रहने की बात करता है। तो फिर से देखिए दोनों कार्ड्स को देखें तो सरफेस लेवल पे हो सकता है जो भी आप कर रहे हैं आप काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं, एक सेटिस्फेक्शन भी है, और कहीं फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को लेके आप इमोशनल हो रहे हैं, लेकिन मन ही मन एक दुविधा, एक उलझन भी साथ ही साथ चल रही है। और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन कहीं मेंटल कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड कहता है हो सकता है आपको कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस लेनी है और आप टू माइंड्स में हैं, आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, एक चीज़ के बारे में डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस भी हो सकते हैं। नटशेल में मन ही मन एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज दिख रही हैं, एक परेशानी दिख रही है, और सरफेस लेवल पे बहुत ही पीसफुली, बहुत ही लविंगली आप हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of pentacles and hope. तो देखिए होप का कार्ड कहीं उम्मीद के जागने की बात करता है, एक डायरेक्शन किसी भी चीज़ को लेकर मिलने की बात करता है। तो पीछे अगर कंफ्यूजन थी या फिर आप किसी चीज़ को लेकर स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में परेशान हो रहे थे, तो इस वीक उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक पॉजिटिव एनर्जी मन ही मन रहती हुई दिख रही है, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी एक डायरेक्शन आपको मिल रही है, एक उम्मीद जाग रही है। और सरफेस लेवल पे इसीलिए शायद एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी तो आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ों को लेकर बहुत एक अटैचमेंट भी आप रखते हुए दिख रहे हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत कुछ चीज़ों को आप पकड़ के बैठे हुए हैं। तो देखिए अगर आपको ऐसा लगे कि आप बहुत क्लिंगी हो रहे हैं किसी भी चीज़ को लेके, तो उसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। या फिर देखिए बहुत अटैचमेंट भी अगर आप महसूस कर रहे हैं तो भी उसको थोड़ा सा कैसे आप कम करें उस पर ज़रूर फोकस करें, क्योंकि देखिए मुझे लगता है कि दुख के सिर्फ दो ही कारण होते हैं, एक अटैचमेंट, एक एक्सपेक्टेशन। इसका मतलब ये नहीं है कि भाई आप किसी से अटैच ही ना हों, अटैचमेंट रखें लेकिन इतनी ज़्यादा ना हो कि फिर आपकी खुशी उस अटैचमेंट या फिर उस चीज़ के ऊपर डिपेंड हो जाए, क्योंकि जब भी भी ऐसा होता है तो फिर हम परेशान होते हैं। तो नटशल में देखिए मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों पे इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में आपका ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है। काफ़ी सारे लोगों के लिए दिख रहा है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी अगेन मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड आ रही है, लेकिन अगर आप बहुत किसी भी चीज़ को, किसी भी जगह को, किसी भी रिलेशनशिप को, अगेन देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको टाइटली पकड़ रहे हैं तो अपनी ग्रिप थोड़ी सी लूज़ करें। एक डिटैच्ड अटैचमेंट में अगर आप रहेंगे तो बेहतर एनर्जीज अपने पर्सनल फ्रंट में आप अपने लिए ला पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए क्लैरिटी ऑफ बिलीफ का कार्ड है। तो देखिए ये कार्ड कहता है आप जो भी करें अपने पर्सनल या प्रोफेशनल फ्रंट में एक क्लैरिटी अपने माइंड में ज़रूर रखें, क्योंकि देखिए जब हम क्लियर होते हैं ना, हम क्यों कर रहे हैं, हम क्या चाहते हैं, हमारा क्या गोल है, हम जो भी कर रहे हैं वो हमें हमारे गोल के तरफ लेकर जा रहा है या परे लेकर जा रहा है, तो बहुत एक पीस हमारी लाइफ में रहता है, हम बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं होते हैं। और इस वीक यही आप लोगों के लिए गाइडेंस भी है। फिर से मैं कहूँगी कि जो भी करें एक क्लैरिटी अपने माइंड में आप ज़रूर रखें, आप क्यों कर रहे हैं, क्या आप चाहते हैं इस चीज़ से। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मर्करी का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे।
तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।